तब हम हल्दी का उपयोग करते हैं। तो चलो आज हम पशुपालन में हल्दी का उपयोग कैसा करें, इस हल्दी मिलाकर खिलाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं सागर चौधरी, आप देख रहे हैं हमारा अपना चैनल VET SUGGESTION। आज कुछ नया सीखते हैं। दोस्तों आज हम बात करेंगे हल्दी के गुणकारी तत्वों के बारे में, तो चलो शुरू करते हैं। दोस्तों जैसे कि हम जानती है, हल्दी एक ऐसी औषधि है जो हर एक बीमारी में उपयुक्त है। जैसे कि कहीं पर घाव लगा हो, कहीं पर सूजन आई हो, कहीं पर बैक्टीरिया लगा हो, तब हम हल्दी का उपयोग करते हैं। तो चलो आज हम पशुपालन में हल्दी का उपयोग कैसा करें इसके बारे में चर्चा करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, क्योंकि मेरे चैनल की वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। दोस्तों पशुपालन की सबसे बड़ी दिक्कत है पशु का गाभिन न ठहरना। पशु गाभिन न ठहरने के अलग-अलग कारण हैं। उसमें से एक कारण है पशु के बच्चेदानी में इन्फेक्शन होना। पशु के बच्चेदानी में इन्फेक्शन होने के लक्षण क्या है, इसके लिए हमने अलग से वीडियो बनाया है, आप ऊपर आई बटन में जाकर देख सकते हैं। बच्चेदानी के इन्फेक्शन में आप जब दवाई के साथ हल्दी मिलाकर खिलाएंगे तो पशु के बच्चेदानी की समस्या दूर हो जाएगी। इसके बाद जब भी पशु को कहीं पर घाव लगा हो तो घी और हल्दी एक साथ मिलाकर घाव पर दो चार दिन के लिए लगा दीजिए। घाव अपने आप भर जाएगा और पशु स्वस्थ हो जाएगा। जब भी पशु के मुंह में किसी वजह से छाले हो गए तो हल्दी और नमक और साथ में घी मिलाकर पशु के मुंह में तीन चार दिन लगा दीजिए। अगले तीन चार दिन के बाद आपको पशु स्वस्थ हो जाएगा। दोस्तों कई बार पशुओं के जोड़ों में सूजन आती है, तब हल्दी और फिटकरी एक साथ मिलाकर पशु के जोड़ों में अच्छी तरह से बांध दीजिए। इससे अगले दो तीन दिन के बाद अच्छा रिजल्ट आ जाएगा। ये आप अगले एक दो हफ्ते तक लगाएंगे तो पशु की सूजन बिल्कुल ही ठीक हो जाएगी।
जब भी पशु चारा पानी नहीं खाता हो तो आप हल्दी, गुड़ और दूध मिलाकर पशु को पिलाएं। सुबह और शाम पशु को हम देंगे तो पशु को आराम मिलेगा। इसलिए जब भी पशु चारा पानी कम खाता हो तो हल्दी, दूध और गुड़ मिलाकर पशु को पिला दीजिए, पशु को जल्द से जल्द आराम मिलेगा। दोस्तों, हल्दी एक ऐसी औषधि है जो कभी भी खा सकते हैं। हर रोज़ हल्दी पशु को देंगे तो पशु के चमड़ी पर अलग सी चमक दिखाई देगी, पशु की बीमारी कम हो जाएगी और पशु हमेशा स्वस्थ रहेगा। जब भी पशु के पेट में कीड़े की समस्या आपको दिखाई दे तो डीवार्मिंग की गोली के तुरंत बाद आप हल्दी पिला दीजिए, आपका पशु स्वस्थ रहेगा। इसके अलावा जब भी पशु ब्याता है, ब्याने के तुरंत बाद आप हल्दी और गुड़ मिलाकर पशु को पिलाएंगे तो पशु को आराम मिलेगा। जब भी किसी पशु के कान में दर्द हो तब पशु के कान में हल्दी और फिटकरी मिलाकर लगाए, इससे अगले चार पाँच दिन में पशु को आराम मिलेगा। पशु को सर्दी जुकाम हो तो हल्दी और गुड़ मिलाकर पशु को पिलाए, पशु को जल्द से जल्द आराम मिलेगा। इसके अलावा बहुत सारी और भी उपयोग हम हल्दी के कर सकते हैं। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।